आपना उद्बोधन माटे भारत माता की मन्च पर विराजबान दादरान अगर हवेली और दमन दीव के प्रशासक जिमान प्रफूल भाई पटेल ताउंसद में मेरे साथी स्री नतु भाई पटेल स्री लालु भाई पटेल वल्सार से डॉक्टर केशी पटेल महराश्टर से सी राजेंद्र गाविज जी और दमन दीव सेलवास के मेरे प्यारे भाई और बहनों आज प्रधान सेवक के तौर पर मैं फिर एक बार आपके बीच हूँ लेकिन उससे पहले भी ये दमन हो दीव हो सेलवास हो या के गाव हो ये मेरे लिए नए नहीं है कई बार आने का उसर मिला दादरान अगर हवेली और दमन दीव की सड़कों पर कभी स्कूटर में भूमने का मोका मिलता था यहां के खान पान रिद्रिवाच यहां के नागली सब कुछ जब यहां आता हूँ तो पुरानी बाते याद आती है आपके प्यार में मुझे अभिवूत किया है साथियों 2017 में जब अप्रिल के महिने में मैं आपके बिचाया था तो अनेग योजनाओं का सिलानियास किया था मुझे खुशी है कि इतने कम समय में अधिकाओं उसका कार्य पुरा कर लिया गया है और उनमें से कई का आज लोकारपन किया जा रहा है आज जब एक बार फिर आपके बीच हूँ तो यहां चवदा सो करोड रुपिये से अधिक के प्रोजेश का लोकारपन और सिलानियास किया गया है यह परियोजनाएं यहां की कनेक्टिविटी, इन्फास्ट्रक्चर, स्वास्त, और सिक्षा, परियातन, संस्कृति, विरासाथ इन सब अनेक पहलों से जुड़ी हूँ यहां के उद्योगों को बढ़ावा देने के लिए आज यहां नई इंडिस्टियल पॉलिसी और नई आईटी पॉलिसी भी लांच की गई है नई वर्ष पर इन उपहारों के लिए आप सब को बहुत बहुत बढ़ाई भावियर बहनों सबका साथ सबका विकास के मंत्र पर चल रही केंद्र की सरकार विकास की पंचधारा के लिए पूरी तरह से समर्पीत है बच्चों को पढ़ाई युवाओं को कमाई बुजुर्गों को दवाई किसानों को सिंचाई और जन जन की सुनवाई ये हमारे लिए विकास का राजमार्ग है मुझे देखकर भी खुशी होती है कि पिछले पांच वर्षों में दमन दीव और दादरा नगर हवेली का अविकास नई उचाई पर पहुंचा है इन दोनों ही छेत्रों की एक नई पहचान बनी है अनेक विश्वयों में ये दोनों केंद्र संग प्रदेश व्यवस्ताओं में अपूर्णता से निकल करके पूर्णता की तरफ आगे बड़े हैं आज दमन, दीव और दादरा नगर हवेली दोनों ही खुद को खुले में सौच से मुक्त गोशित कर चुके हैं आज दोनों ही खेत्रों के हर घर में LPG कनेक्शन है और दोनों ही केरोसीन फ्री गोशित किये जा चुके हैं आज दोनों उन्डियन टरिटरी के सभी घरों में बिजली कनेक्शन है पानी का कनेक्शन है आज इन दोनों क्षेत्रों में रहने वाले वो गरीब जो प्रदान मंत्री आवास योजना के तहट घर पाने के योग्य थे उन्हें गरों की मंजुरी दी जा चुकी है आज दोनों ही खेत्रों के वो लोग जिने आविश्यमान भारत योजना का लाप मिलना है गोल्ड कार्ड जारी किये जा चुके हैं साथ यो अगर मैं बीते तीन वर्षों की ही बात करूँ तो इन दोनों केंद्र साथिट प्रदेशों में करीब करीब नव हजार करोड रुपिये का निवेश किया गया है नव हजार करोड आप कलपना कर सकते हैं अब हमारा छेत्र कहां से कहां पहुँच रहा है इस रासी से अनेक परियोजनाय सुरू की गई है अनेक को पूरा किया गया है इसी कड़ी में आज यहां स्वास्त से जुड़े अनेक प्रोजेश का लोकारपन और सिलाद्यास किया गया है आपके एक बहुत पुरानी मांग भी पुरी हुई है दादरा नगर हवेली दमन और दीव को आज हादी के इतने दशकों के बाद अपना पहला मेडिकल कॉलेज मिलेया आज तक दोनों केंदर सासित राज्यों को साल में सिर्फ पंदरा सिटे ही अलग-अलग जगाओं पर मिलती थी अब इस प्रयास से 150 सिते एक ही जगह पर इस नई मेडिकल कॉलेज में प्रारंब हो रहा है इसका मतलब यह नहीं कि आगे चाल करके डेड़सों पर ही रुकेगा जैसे काम बढ़ेगा स्टूडन की संख्या भी बढ़ेगी भाई और बेनों कोशिस ये भी हो रही है कि बीना समय गवाएं एक वैपकल्पीक बिल्डिंग से इसी वर्ष से ही मेडिकल कॉलेज शुरू किया जा सके मुझे भी बताया गया है कि मेडिकल एजुकेशन को बढ़ावा देने के लिए सिल्वा सामय पैरा मेडिकल की करीब धाई सो और दबन में नर्सिंग की पचास सीटों की भी व्यवस्ता की गई है इन प्रयासों से युवा साथियों का तो लाब होगा ही यहां की स्वास्त सेवाओं को बहतर बनाने में भी मदद मिलेगी साथियों दो सो करोड रुपिय की लागत से बनने वाले इस कॉलेग के अलावा हेलतेवं वैलनेस सेंटर्स का जो नेटवर्क यहां बनाया जा रहा है उससे सामान या बिमारियों का उत्तम इलाज भी घर के पास ही संभव हो पाएगा आयुश्मान भारत योजना के तहट बंद रहे दरजनों ऐसे हेल्ट एंड वैलनेस सेंटर्स का भी लोकारपणी यहां किया गया है भाईयों और भेनों थोड़ी देर पहले यहां आयुश्मान भारत प्रधान मंत्री जन आरोग ये योजना उनके कुछ लाभारतियों को काड़ दिये गए हैं दुनिया की इस सबसे बड़ी हिल्ट केर योजना की चर्चा आज पूरे विश्व में हो रही है लोग इसे मोदी केर कह रहे हैं कारण ये हैं कि इस योजना के तहट हर दिन देश्ट में लगबग 10,000 से भी जादा गरीबों का मुप्त इलाज सुनिश्चित हो रहा है अब इसको सो दिन से थोड़ा उपर ही समय हुआ है इतने कम समय में ही लगबग साथ लाख गरीब मरीजों का अस्पताल में इलाज हो चुका है साथियों दवाई के साथ साथ पढ़ाई की सुमिदाओं का भी विस्तार किया जा रहा है थोड़ी देल पहले यहां सिक्षा से जुड़े नए संस्तान आपको समर्पित किये गए है दीव का एजुकेशन हब इसके समाम व्रवस्ताएं यहां के युवाओं को घर के पास ही अच्छी सिक्षा उपलब्द कराने में मदद करेंगी बाई और बेनों तबाई और पढ़ाई के साथ साथ सरकार ये भी सुनिश्चित कर रही हैं कि कोई भी गरीब बेघर ना रहे बिना च्छत को उसकी जिन्दगी ना हो उसको रहने के लिए पक्का गर हो प्रधान मंत्री आवास योजना के तहट गाव और शहरों के गरीबों को अपना पक्का घर देने का एक व्यापक अभियान देश भर में चल रहा है इस संकल्प की तरफ एक कदम और बढ़ाते हुए दादरानगर हवेली और दीव दमन में आज अनेक घरों का लोकारपन किया गया है इसके अलाबा नए घरों के निर्मान कारे का सिलानयाद भी थोड़ी देर पहले किया गया है इसमें दमन के इंडस्ट्रियल एडिया में काम करने वाले कामगार परिवारों के लिए बना हाउसिंग प्रोजेक्ट भी सामिल है आज जिनके घर का सपना पूरा हुआ है और जिनके घर बनने शुरूई हैं उनको मेरी तरब से बहुत-बहुत रदैप्रवक बधाई देता है नए साल में नए घर का उनका सपना पूरा हुआ है साथियों, बीते साड़े चार वर्सों में दादरान अगर हवेली जैसे छोटे से ख्षेत्र में एक हजार से अधिक शहरी गरीब आवास के लिए काम किया गया है बनाए जा चुके बीते साड़े चार वर्सों से जिस कमिट्मेंट के साथ जिस स्पीड और स्केल पर गरीबों के घर बनाने का काम चलना है वो अभूत पूरवा है पहले की सरकार जहां अपने पांच साल में सिरब पचीस लाख गर बना सकी थी वही हमारी सरकार अब पांच साल में एक करोड़ पचीस लाख से अधिक गरों का निरमार पूरा कर चुकी है कहां 5 साल में 25 लाग और कहां 5 साल में 1 करोर 25 लाग से भी ज़ादा भाई और बैनों ये भी सिर्फ 4 दिवार्यों ही नहीं इसमें सवभाग योजना के तहट बिजली का मुप्त कनेक्शन भी मिलता है टॉयलेट पी रहोता है कीचन में उजवला योजना के अंतरकर मुप्त लपीजी गैस कनेक्शन भी दिया जाता है दादरान अगर हवेली की बात करू तो यहां 13,000 बहनों को मुप्त गैस कनेक्शन दिये जा चुके इस प्रकार की तमाम सुविधाएं गरीप के आत्मी स्वास को बढ़ाने में सहायक सिद्ध हो रही है सात्यों सामान्य मानवी का जीवन सरल और सुगम हो इसके लिए देश के स्मार्ट व्यवस्ताओं का निर्माण हो रहा है सिल्वासा और दीव शहर को स्मार्ट सिटी बनाने के लिए अनेक योजनाओ पर काम चल रहा है यहां की सडके हो, गलिया हो, सीवर और पानी की व्यवस्ता हो, साप सभाई की सुविधा हो, हर स्तर पर काम हो रहा है थोड़ी देर पहले स्मार्ट सिटी से जुड़े अनेक प्रजेस का लोकारपन और सिलान्यास की आ गया है साथ क्यों सिल्वासा तो इस पूरे छेत्र की आर्थी गतिविद्यों का उर्जा केंद्र है अनेक उद्योग यहां पर है और बविश में भी यहां उद्योगों में उद्योगों में के लिए अनेक संभावनाए है सिल्वासा नगर निगम का भवन हो, सीवेज ट्रिट्मेंट प्लांट हो, कनेक्टिमिटी को सुदद करने वाले प्रोजेक्ट हो यह सभी यहां के जीवन को आसान बनाने वाले हैं, साथियों सिल्वासा के साथ साथ दमन और दीव भी विकास को रप्तार दी गई है दमन गंगा पर बने नए पुल, नई सिवेज लाइन और ट्रिट्मेल प्लांट जैसे सुभीदाओं से दमन वासियों का जीवन सुगम होने वाला है वहीं मोटी दमन में बनी सी वाल, अब सागर की लहरों से आपकी सुरक्षा करने वाली है इससे मिंटी के कटान की समस्या बहुत कम होने वाली है साथ को पिछली बार जब मैं यहां आया था तो अनेक आदिवासी परिवारों को जमीन के पट्टे बाटे गए थे आज भी कुछ साथियों को जमीन के अधिकार पत्र सौंपने का आउसर मुझे मिला है भाई और बहनों, जमीन हो, जंगल की पैदावर हो, पड़ाई लिखाई हो, खेल से जुड़ी प्रतिवा हो हर स्थर पर आदिवासीों के कल्यान के लिए व्यापक प्रियास किये जा रहे है बंधन योजना के तहर जो जंगल की उपज है उसमें वेल्व इडिशन और उसके उचीत प्रचार पसार के लिए देश बर में सेंटर बनाए जा रहे है जंगल से जो उपज आदिवासी बहन भाई खटा करते हैं उनका सही मुल्य मिल सके इसके लिए समर्थन मुल्य का दाइरा बढ़ाया गया है साथियों आदिवासी समाज की कमाई के साथ साथ कल्चर के सवरक्षन के लिए भी गंभीर प्रयास हो रहे है आज भी यहाँ एक के इतिहास और सांस्कुर्थिक विरासत चे जुड़े अनेप प्रोजेक्स का प्रारंभ हुआ है कल्चरल सेंटर हो पुराने किलों का सवरक्षन हो दीव में आएनेश खुकरी से जुड़े समारक्स तल हो यह निश्चित तोर पर स्थानी यह संस्कृति के सवरक्षन और उसके प्रचार प्रथार में अहम सिद्ध होने वाले है साथियों संस्कृति और गवरव इतिहास के यह समारक्स हमारी भावनाओं के प्रहरी तो है युवाओं के लिए रोजगार के अनिक अवसर भी बनाते हैं यह तुरिजम को ताकत देते हैं दादर और नगर हवेली में परियटन के लिए बहुत संभावनाए हैं इस खेत्र को टूरिस्ट मैप पर लाने के लिए सरकार हर संभो प्रयास कर रही है। सिल्वासाँ में बढ़े दमन गंगा रिवर फ्रंट के पीछे की भावना भी यही है। अब यहां आने वाले परियत्रकों के लिए एक और आकर्शन का केंद्रा यहां बन कर तयार है। मदुबन डेम के कैच्टमेंट एरिया में वाटर स्पोर्ट की एक्टिविटी को बढ़ाया जा सकता है। दादरा और नगर हवेली की इंटरनेट कनेक्टिविटी भी बैतर हो। इसके लिए यहां के प्रमुक टूरिस्ट सेंटरों और अहम जगों पर फ्री वाइफाई की सुविदा देने का प्रयाद चल रहा है। साथ्य और टूरिजम के साथ पारंपारिक रोजगार के साधनों और संसाधनों को भी मजबुती दी जा रही है। ब्लू रिवालूशन स्किम के तहट मचवारों की आई बढ़ाने के लिए सरकार काम कर रही है। मचवारे बहन भाईयों के लिए मचली पकड़ना आसान हो, मार्केट तक पहुंच आसान हो, इसके लिए कोशिश की जा रही है। मचवारों की पारिवारी गनावों को आधुनिक मोटर बोर्ट में बदलने का काम चल रहा है। मचली के उत्पादन के लेकर व्यापार तक की व्यवस्ताओं को बहतर बनाने के लिए मचवारों को आसान और सस्ते रून के लिए एक विशेष फंड बनाया गया। इस फंड के माध्यम से करिब साड़े साथ हजार करोड रुपे की ववस्ता की गई है। भाई यो और बेनों आज गरिवों के लिए आदिवाश्यों के लिए मध्यमपर के लिए जितने भी योजनाय चल रही हैं। उनके मुल में सबका साथ, सबका विकास यही हमारी प्रेणा है। जप्ति वोदल जिसने दसकों तक देश में सरकार चलाई, वो हर काम में अपनी या अपने परिवार की संभावनाएं देखता था। यही कारण है कि वहाँ काम से ज़्यादा नाम पर जोर दिया गया। साथ योई इस पूराने सरकारी संसकार को, आदतों को हमने बदला है। हमने नाम के बजाए काम पर ध्यान दिया है। आज सरकारी योजनाओं का नाम क्या होता है। आईश्मान भारत योजना, प्रधान मंत्री आवास योजना, प्रधान मंत्री उजवला योजना, प्रधान मंत्री मोद्रा योजना, प्रधान मंत्री जंदन योजना, प्रधान मंत्री कृसी सीचा योजना, ऐसी तमाम योजनाए हैं। लेकिन कहीं पर भी मोदी का नाम नहीं है ये दिखाता है कि हमारी नियत जंता के विकास की है परिवार के विकास की हमारी न संस्कृती है न हमारा इरादा है और मेरे लिए तो ये सवासो करोर देशवाजी यही मेरा परिवार है और सवासो करोर देशवाजों का कल्यार यही मेरे लिए कल्यार का मार गया है सात्यों यही साप नियत और स्पस्त निती इनको जरा खटक रही है मोदी सरकारों के पूराने सवस्कारों को क्यों बदल रहा है इससे इनको तकलीफ हो रही है इन्हें दिक्कत है कि मोदी ब्रस्टाचार के खिलाब इतनी कड़ी कारवाई क्यों कर रहा है करना चाहिए यह नहीं करना चाहिए ब्रस्टाचार के खिलाब लड़ना चाहिए यह नहीं लड़ना चाहिए देश को प्रश्चाचार से मुग्ति दिलानी चाहिए नहीं दिलानी चाहिए इनहें परशाणी है कि सत्ता के गलियारों में घुमने वाले पिचोलियों को मोदी ने बहार क्यों निकाल दिया इन्हें गुस आंग रहा है कि मोदी गरीबों का अधिकार छिनने वाले उनके राशन, उनकी पेंशन, उनको मिलने वाले हग इसके हडपने वाले बिचोलिये दलालों को बाहर क्यों कर रहा है और अपने इसी गुसे की वज़ा से अब ये लोग एक महा गढ़वन्दन बनाने की कोशिश कर रहे है हालत ये है कि जो पहले कॉंग्रेस को पानी पी पी कर कोशते थे वो भी एक मंच पर आ गए है साथ यो ये महा गढ़वन्दन स्रम मोदी के खिलाब ही नहीं ये देश की जन्ता के भी खिलाब है अभी तो ये पूरी तरह साथ आये भी नहीं लेकिन हिंसे दाली पर कैसे मोलभाव चल रहे है लेखा जो खाच चल रहा है लेन देन चल रही है ये भी देश का नवजवान देश का किसान देश की महिला है पहली बार बोट डालने वाला मारे देश का युवान इन बातों को बहुत बारिकी से देख रहा है और इन लोगों की आँख में कोई दुल जौक नहीं पाएगा साथियों इन लोगों की दुनिया मोदी से नफ़त से सुरू होती है और मोदी को गालियां दे करके समाप्त हो जाती है मेरी दुनिया मेरी सुवे सबासो करोर देश वाच्यों के कल्यार के संकल्प के साथ हुरू होती है और दिन धर पसीना बहा करके जब रात को सोने जाता हूँ आज कितना अच्छा काम किया इसी पे लगा रहता हूँ मेरा आदी भी वही है मेरा अंत भी वही है इनकी दुनिया अपने परिवार को अपने भाई भतियों को आगे बढ़ाने पर केंद्रित है और बड़े गर्व के साथ कोशित किया जा रहा है भायो भनो मेरी दुनिया दो मेरे सबासो करोड देश वासी आगे बढ़े उसी के लिए समाई को इनकी दुनिया में भारत के विकास के लिए विजन नहीं है भारत के भविशे की बात नहीं है वहीं मेरी कोशिश भारत को 21 सरी में दुनिया का स्रेश्ट अतम देश बनाने की है भाई और भहनों अपने परिवार अपनी संतनत को बचाने के लिए ये कितने भी गटबंदन मना ले अपने करमों से ये नहीं भाग सकते है उनके कुकर्म डगर डगर पर उनका पीछा कर रहे हैं वो बच नहीं सकते जिरम बोधी का दिरोत इनकी स्वार्थ की राजरिती को अख़बारों में जगा देजेगा मिडिया में चमकते रहेंगे लेकिन देश की जनता के दिलों में देश को स्टबा करने वाले लोग कभी भी जगा नहीं बना पाएंगे भाई यो बेनो आपको शाहिद पता नहीं है जो लोग जनता से उखड़ जाते हैं जनता जब उनका मिजाज बदल देती है जब उनके पैरों की जमीन खिसकते लगती है तो आकुल व्याकुल हो जाते हैं अभी कलकते में आप देखिए पस्चिम मंग्राल में भारतिये जनता पार्टी का सरफ एक एमेले हैं एक कितने एक लेकिन वहाँ बीजेपी से बचने के लिए पूरे हिंदुस्तान के साड़े लोगी खटे हो गए हैं एक एमेले वाली पार्टी उसके निन्ध हराम करके रख दी है क्योंकि ये सत्य के मार्क पर चलने वाले हम लोग हैं एक एमेले होने के बावजुद भी हिंदुस्तान का सारी जमार्ट वहाँ खटे हो करके बचाओ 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 इसके नाले लगा रही है मैं पास्चिम बंगाल की जनता को बढ़ाई देता हूँ एक एक एमेले ने इतनी छोटी सी पार्टी ने गलत काम करने वालों की निन्ध हराम कर दी है उनकी जमीन खिसक रही है डर के मारी खटे हो रहे हैं भाई ये बहनो ये लोग ताना साह इतना ही नहीं पस्चिम मंगाल हो केरन हो दगर दगर पर जुल्म शाही है जिस पस्चिम मंगाल में पॉलिटिकल पारजी को उसका कारिकम करने के लिए रोक लगा दी जाती हो हर प्रकार की अलोकांट्रिक प्रक्षिय की जाती हो लोग तंत्र का गला गोड़ दिया जाता हो वह वहाई खट हो करके लोग तंत्र को बचाने के भाशन देते हैं तब मुझे इतना ही कहना है जब पूरे पस्चिम मंगाल का चित्र देखता हो तो मैं तो इतना ही कहूंगा कि लोग तंत्र का गला गोड़ने वाले पंचय के चुनाव में नामांग करने के वालों को मौट के खात उतार देने वाले जब लोग तंत्र बचाने की बात करते हैं तब देश के मुझ से निकलता है वाह क्या सीन है वाह क्या सीन है साथियों ये लड़ाई सकारात्पक सोच और नकारात्पक रवये के बीच की है ये लड़ाई विकास और प्रस्ताचार के बीच की है ये लड़ाई जंता और महागणदन के बीच की है भाई और बहनो सकारात्पक सोच के साथ सही प्रयास ही नए भारत के निर्मार का रास्ता है इसी रास्ते पर हम सभी को देश के जन जन को तेज गती से चलना है ये पॉजिटिविटी नए बर्ष में हमारे मन मस्तिस्क में देश के कौने कौने में बढ़ रही है इसी कामना के साथ देश को नए उचायो पर ले जाने के देरे के साथ हम आगे बढ़ रहे हैं और भाई यो भनो आप देख रहे हैं मैं सुबह से चल पड़ा हूँ भारत की सेना को मेकिन इंडिया का लाब मिले भारत की सेना के पास मजबूत टैंक देश से बनी हुई हो कभी सुबह जाकर के उनकी चिंता करता हूँ देश की सेना के ताकत बढ़ाने के लिए तो आज अभी दिव दमण में आकर के यहां की जन सुरच्छा के लिए यहां की युवा पीडी को मेडिकल कॉलेज मिले इसके लिए काम कर रहा हूँ भाई यो भेनो कलकते में लोग मिलकर के दल बचाने का जुगार कर रहे हैं और मैं आपके बीच आकर के देश को आगे बढ़ाने के लिए जी जान से लगा हुआ हूँ यह फर्क साब है दोस्तों यह फर्क साब है वो खुद को बचाने के लिए सहारा डून रहे हैं मैं देश को आगे बढ़ाने के लिए सबका साथ सबका विताफ ले करके चल पड़ा हूँ और आज इतने छोटे से दीवजमन में लाखों की तादात में आ करके आपने जो आशिरवाद दिये हैं जो प्यार दिया है यही हिंदुस्तान का मिजाज है बाईयों यह दीवजमन यह लगू भारत है हिंदुस्तान का कोई कोना ऐसा नहीं है जिसके लोग यहां नहीं रह आता मुझे गाड़ी से आना था लेकिन दोरों तरफ एक लगू भारत मैंने देखा हिंदुस्तान के हर राज्जे के लोग अपने अपने पहनावे के साथ खड़े थे मैं पैदल चलके उनको प्रणाम करता हुआ आपके बीच पहुच गया भाईयो क्यों कि हमें देश को हम आपकी सब्सक्राइब को पूरा करने के लिए आपको समर्पित है आपके आथिरवात के लिए बहुत बहुत धन्यवाद करते हुए मेरे साथ पुरी ताकत से बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत दन्यवाद मालिया द्रधान मंत्री जी